नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग order and degree of differential equations को डिस्कस करने वाले हैं। मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, हमें पता है कि Differential Equation क्या होता है ना। हम लोग बेसिकली जानते हैं कि Differential Equation किसे कहते हैं। ओके, Differential Equation एक्चुअली क्या है, एक प्रकार का इक्वेशन है जो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट्स को या यूँ कहो, अ, डेरिवेटिव्स को इन्वॉल्व करता है, है ना, हम ऐसा कह सकते हैं। तो जो Differential Equation है, ओके, उसका ऑर्डर क्या होता है और उसका डिग्री क्या होता है, आज के इस वीडियो में हम लोग यही थोड़ा समझने वाले हैं। ओके, इसके पहले भी हम लोगों ने Differential Equations को डिस्कस किया है, सेकेंड ऑर्डर के लिए भी और first order के लिए भी। तो वो जो Playlist है, अगर आप चेक करना चाहते हैं, ये पुराना जो Playlist है, तो आप उसको भी चेक कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, तो पहले यहाँ पर देखिए प्यारे व्यूअर्स, मान लीजिए आपके पास एक इक्वेशन है d square y by d x square plus e पे power x is equal to zero, कुछ ऐसा एक इक्वेशन आपके पास गिवन है। अब ये जो इक्वेशन है, इस इक्वेशन में पहले तो आप ये देखो कि हाईएस्ट डेरिवेटिव कौन सा है, या है ना, या हाईएस्ट डिफरेंशियल कोएफिशिएंट कौन सा है, ये वाला d square y by d x square. Okay, ये है ना। अब इसका ऑर्डर कितना है, अगर आप गौर से देखो तो ये सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव है, है ना, मतलब इसका ऑर्डर टू है। अब, अब जो हाईएस्ट डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है ना, उसका जो ऑर्डर होता है, उसका जो ऑर्डर होता है वही Differential Equation का ऑर्डर होता है। अर्थात ये जो इक्वेशन है ये क्या होगा, ये जो Differential Equation है ये क्या होगा, सेकेंड ऑर्डर का Differential Equation होगा। जैसे एक और यहाँ पे एक इक्वेशन लेते हैं, मान लीजिए आपके पास है d square y by d x square d cube y by d x cube plus d y by d x, okay, plus e पे power x is equal to zero, कुछ इस प्रकार का एक इक्वेशन आपके पास है। अभी इसमें आपको पता करना हो कि ये, ये जो गिवन है, ये जो इक्वेशन लिखे हैं हम लोग, इसका ऑर्डर कितना है। ओके, तो हमें क्या करना होगा, पहले देखना होगा कि हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कौन सा है। ओके, ये आपका हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, है ना। अब इसका ऑर्डर कितना है, इसका ऑर्डर थ्री है, तो ऑब्वियस सी बात है ये पूरे इक्वेशन का, इस पूरे Differential Equation का जो ऑर्डर होगा वो कितना होगा, थ्री होगा, है ना, है ना, समझ पा रहे हैं। बेसिकली ऑर्डर क्या होता है, जो आपका हाईएस्ट डेरिवेटिव है, है ना, या फिर जो हाईएस्ट डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है उसका जो ऑर्डर है ना, है ना, वही होता है Differential Equation का ऑर्डर। ठीक है, यहां तक आप समझ गए होंगे। अब चलते हैं किधर, डिग्री पे। देखिए बेसिकली क्या है, जो आपका हाईएस्ट ऑर्डर डिफरेंशियल कोएफिशिएंट होता है या हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव जो होता है, उसका जो डिग्री है, अर्थात उसका जो पावर है, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, degree of Differential Equation. Okay, जैसे इस इक्वेशन में देखो, इसमें क्या था आपका, जो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव था वो ये वाला है। ओके, तो इसका पावर कितना है, वन है, तो ये क्या होगा, फ़र्स्ट डिग्री का इक्वेशन होगा। उसी प्रकार अगर आप इस इक्वेशन में देखो तो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कौन सा था, ये वाला हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव, इसका ऑर्डर थ्री था, तो इसका पावर कितना है, वन है। समझ रहे हो ना। बेसिकली जो भी आपका हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव होगा, ओके, या फिर जो अभी आपका highest order highest order differential coefficient होगा, उसका जो डिग्री होगा अर्थात उसका जो पावर होगा उसे ही हम लोग डिग्री ऑफ Differential Equation कहते हैं। तो ऑर्डर और डिग्री आप समझ गए होंगे। अभी हम लोग यहाँ चलते हैं कुछ और यहाँ पर हम लोग इक्वेशंस लिखें, इसको देखते हैं और थोड़ा समझते हैं, है ना। तो हर में, है ना, हर एक में हमें क्या करना है, ऑर्डर और डिग्री पता करना है। तो पहले जो पहला वाला क्वेश्चन है उसे देखते हैं। क्या है, y is equal to x d y by d x plus d y by d x पर होल क्यूब है। अभी आप गौर से इस इक्वेशन को देखोगे, है ना, तो इसमें जो हाईएस्ट डेरिवेटिव है वो कौन सा है, आप गौर से देखो इसको और इसको दोनों को, है ना। तो यहाँ पर हाईएस्ट डेरिवेटिव है ना जो है, मतलब जिसका ज़्यादा ऑर्डर है, है ना, वो तो दोनों में ही अगर आप देखो तो वन ऑर्डर है, फ़र्स्ट ऑर्डर है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको पहले तो लिख देते हैं कि भैया ये जो इक्वेशन है ये फ़र्स्ट ऑर्डर का है, ओके। एंड then आप देखो इसका डिग्री ज़्यादा है एज कंपेयर टू इन दोनों में, है ना, क्योंकि दोनों का ऑर्डर सेम है, तो हमें देखना होगा डिग्री किसमें ज़्यादा है, तो डिग्री इसमें ज़्यादा है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसे यहाँ पर थ्री लिखेंगे। ये जो इक्वेशन है ये क्या है, first order and third degree का इक्वेशन है। उसी प्रकार ये जो दूसरा क्वेश्चन है इसमें देखिए, आप पहले तो देखिए कि कौन सा इक्वेशन जो है हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, ओके। अब देखो दो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट्स है, दोनों का ऑर्डर वन ही है, तो इसका ऑर्डर क्या होगा, वन। अभी दोनों में देखेंगे कि किसका डिग्री ज़्यादा है, इसका डिग्री ज़्यादा है, तो ये जो इक्वेशन होगा ये क्या होगा, first order and second degree का इक्वेशन होगा, ओके। अभी आते हैं तीसरे क्वेश्चन में। तीसरा क्वेश्चन क्या है, d square y by d x square minus seven d y by d x plus ten y e पे पावर एक्स है। इसमें अगर आप देखो तो ये जो है ये हाईएस्ट डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, या ऐसा कह सकते हो हाईएस्ट डेरिवेटिव है, ओके। इसका ऑर्डर कितना है, टू, मतलब ये इक्वेशन क्या है, सेकेंड ऑर्डर का है, ओके। और इसको जो हाईएस्ट डेरिवेटिव है या हाईएस्ट डिफरेंशियल कोएफिशिएंट जो है इसका पावर कितना है, वन है, तो वन होगा, है ना। मतलब ये जो इक्वेशन थ्री है ये क्या है, second order and first degree का इक्वेशन है, है ना। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। देखिए चौथा जो क्वेश्चन है इसमें आप देखो जो हाईएस्ट डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है इसमें वो कौन सा है, ये वाला, ये आपका हाईएस्ट डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, इसका ऑर्डर कितना है, थ्री, मतलब Differential Equation का ऑर्डर कितना होगा, थ्री। अब इस हाईएस्ट डेरिवेटिव का अर्थात इस हाईएस्ट डिफरेंशियल कोएफिशिएंट का डिग्री कितना है, मतलब पावर कितना है, वन, तो इसको वन ले लीजिए। मतलब जो फोर्थ इक्वेशन है, फोर्थ इक्वेशन जो है ये आपका थर्ड डिग्री, माफ कर, माफ करिएगा, थर्ड ऑर्डर और फ़र्स्ट डिग्री का इक्वेशन है। ओके, तो आप ये समझ गए होंगे कि ऑर्डर और डिग्री है ना क्या होता है। ठीक है, अगली वीडियो में क्या करेंगे हम लोग, फॉर्मेशन देखेंगे कि डिफरेंशियल इक्वेशंस को हम लोग कैसे फॉर्म कर सकते हैं।